Hi friends, welcome back. तो एक बार csc फिर से उल जलूल ऑफर्स लेकर के आ गई है इस कोरोना काल में वीएलई भाइयों के लिए। वैसे भी जब कोरोना नहीं था तब भी csc काफ़ी ऊटपटांग हरकतें करती थी, लेकिन अब फिर से एक ऐसी ऑफ़र लेकर के आई है जिसको मैं बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करती हूँ। हालांकि आप में से काफ़ी लोग दूसरे यूट्यूब चैनल देख करके ये सोच रहे होंगे कि ये काफ़ी अच्छा ऑफ़र है और इससे आपको जल्द से जल्द फ़ायदा उठाना चाहिए। तो कौन से ऑफ़र की बात कर रही हूँ मैं और बाकी ही आपको इससे फ़ायदा है या नहीं है, किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगी इसी वीडियो के माध्यम से। शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। इसी तरह की वीडियो दूसरों तक पहुंचाने के लिए आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं दिखा देती हूँ कि कौन से ऑफ़र की बात कर रही हूँ मैं। ये मैं बात कर रही हूँ यहाँ डिजी नेम के ऑफ़र की। ऑफ़र क्या है मैं आपको ये तो ज़रूर ही बताऊंगी इस वीडियो में। सबसे पहले मैं आपको एक इंस्टेंस याद दिलाना चाहती हूँ 26 जनवरी वाला। 26 जनवरी को भी एक डिजी नेम के नाम पे ऑफ़र लेकर के आई थी csc, जहाँ पे ये बताया जा रहा था कि free of cost digi name आप खरीद सकते हैं csc के माध्यम से। उस वक्त काफ़ी सारे वीएलई भाइयों ने कोशिश की थी डिजी नेम बाय करने की, लेकिन साइट डाउन था और मैंने जितने वीएलई भाइयों से बात की थी उनमें से किसी ने भी परचेज नहीं किया था और क्योंकि परचेज हो ही नहीं पा रहा था। और उसके बाद एक गूगल फॉर्म भी फिल कराया गया था कि जो लोग भी कोशिश कर रहे हैं और ये फिल नहीं हो पा रहा है आपसे पूरा प्रोसेस या फिर वेबसाइट नहीं खुल रही है तो आप गूगल फॉर्म भर दें और csc आपको अप्रोच करेगी और आपको आपके पसंद का digi name free of cost allot कर दिया जाएगा। लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं और इसी इंस्टेंस के बाद pmgdisha payment के लिए ये कंडीशन लगा दी गई थी कि अगर आप डिजी नेम बाई नहीं करते हैं तो आपका pmgdisha का पेमेंट होल्ड कर दिया जाएगा। अब नया पैतरा ये है csc का कि एक नया ऑफर लेकर के आ गई है csc, जिसमें बताया जा रहा है कि आप कोई भी डोमेन परचेस करें, dot net, dot in, dot co, dot in, जो भी अवेलेबल है csc पे, उस पे आपको 50% का डिस्काउंट मिलेगा। मान लें कि कोई डोमेन 179 रुपीज़ का है, आप उसको परचेस करते हैं तो वो 179 रुपीज़ का नहीं होगा, बल्कि उसका हाफ ही आपको कॉस्ट पड़ेगी उसकी। और सोने पे सुहागा ये है कि अगर आप 5 डोमेन बाय करते हैं तो आपको हर एक डोमेन मात्र 1 रुपये का ही पड़ेगा। तो अगर आप आज की डेट में भी डिजी नेम की वेबसाइट पे जाएंगे और बाय करने की कोशिश करेंगे तो ये ऑफ़र एप्लीकेबल ही नहीं हो पा रहा है, ना तो वहाँ डिस्काउंट मिल रही है, ना ही अगर आप 5 अलग-अलग डोमेन परचेज भी करते हैं तो आपको एक रुपये में ये पूरे एक रुपये में आपको ये वेबसाइट पड़ ही नहीं रही है, आपको वहाँ पे नॉर्मल कॉस्ट ही दिखाई दे रही है और उससे ही पेमेंट मांगा जा रहा है। तो मुझे समझ नहीं आ रहा है कि अगर इन चीज़ों को एप्लीकेबल ही नहीं करना होता है तो csc इस तरह का ऑफ़र देती क्यों है। बात करें डोमेन की, तो यहाँ पे आप हमेशा याद रखें कि सिर्फ और सिर्फ डोमेन दिया जा रहा है आपको। इस कॉस्ट पे वेबसाइट आपको अलग से बनानी पड़ती है और वेबसाइट बनाने का खर्चा अलग होता है। ये सारी चीज़ें मैंने पुराने वीडियोस में बताई हुई है। अब मैं बता देती हूँ कि यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशंस क्या है csc की तरफ से। csc ने बताया है कि ये ऑफ़र वैलिड होगी 14 मई तक के लिए और जो भी सारे डोमेन्स हैं यानी dot co dot in dot net वगैरह, इन सारे डोमेन्स पे ये ऑफ़र एप्लीकेबल है और सिर्फ और सिर्फ वीएलई भाइयों के लिए ही ये ऑफ़र एप्लीकेबल है। नॉन वीएलईज जो csc से एसोसिएटेड नहीं है या फिर जो वीएलई नहीं है वो इस तरह से डोमेन परचेस नहीं कर सकते हैं। तो ये सारी मैंने जानकारी दे दी है। अब तक तो आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि इसके पीछे csc का कुछ ना कुछ खेल होता है और इस तरह के बहुत सारे वादे करती है csc, लेकिन उसको पूरा कर नहीं पाती है। तो मैं तो आप लोगों को यही सजेस्ट करूंगी कि आप इसके पीछे अपना वक्त ज़ाया ना करें और बहुत सारी ऐसी दूसरी वेबसाइट्स हैं, ऐसी कंपनीज हैं जो आपको बहुत अच्छे डोमेन्स यानी जो जेन्युइन डोमेन्स होते हैं, जो आई कैचिंग डोमेन्स होते हैं, वो काफ़ी अच्छे और सस्ते प्राइसेस पे देती हैं। तो आप वहां से अपना डोमेन परचेज कर सकते हैं, ना कि csc से करें। तो ये सारी जानकारी मैं आपको देना चाहती थी इस वीडियो के माध्यम से। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.